स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल ट्यूटर पॉलिस पर और मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट प्रियव्रत सिंह। दोस्तों आज का वीडियो मैं आपके लिए लेकर आया हूं जिसमें आपके लिए सोशियोलॉजी के कुछ खास इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में बताऊंगा, जो कि आपके एग्जाम पर्पज से बहुत शानदार क्वेश्चंस होने वाले हैं। तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों दोस्तों ये वीडियो वीडियो ऑन डिमांड है। मुझे बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया कि उनका basic concept of sociology subject है और उनको इस सब्जेक्ट के रिगार्डिंग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चाहिए, तो आज का वीडियो मैं इसलिए लेकर आया हूँ। इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और ये क्वेश्चन टोटली हिंदी में रहेंगे। हिंदी इन द सेंस कि हिंदी मीडियम वालों के लिए वीडियो रहेगा। बहुत जल्द मैं इंग्लिश मीडियम वालों के लिए वीडियो लाऊंगा जिसमें मैं सेम क्वेश्चंस इंग्लिश में भी आपके लिए दूंगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, लिखा हुआ है यहाँ पर Basic Concepts of Sociology, ये आपका सब्जेक्ट है। हो सकता है आप में से कुछ लोगों ने इसको एज अ माइनर चुना हो, हो सकता है किसी ने इसको ओपन इलेक्टिव चुना हो, किसी ने जनरल इलेक्टिव चुना हो। तो प्रॉब्लम वो कुछ नहीं है, आप बस इतना ध्यान रखो कि अगर आपका subject basic concepts of sociology है तो आपके लिए ये वीडियो है। तो यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है आपके लिए, समाजशास्त्र का अर्थ स्पष्ट करते हुए उसे परिभाषित कीजिए। यानी कि आपको इस क्वेश्चन में समाजशास्त्र का मीनिंग बताना है और उसकी परिभाषा देना है। अब आप परिभाषा समझ लो, मीनिंग समझ लो, जैसा भी आप समझो। दोस्तों दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि देखिए यूनिवर्सिटी क्या करता है, हर बार तो एक न एक ही क्वेश्चन देगा नहीं, तो क्या करते हैं वो लोग हर बार कुछ क्वेश्चन में चेंज करते रहते हैं। यहाँ पर ये जो अथवा में जो क्वेश्चन आपके लिए दिया हुआ है ये भी सेम क्वेश्चन है, बट इनका जो लिखने का तरीका है, जो स्टाइल है, that is different. तो आप याद रखिएगा, अगर ऐसा आ जाए समाजशास्त्र समाज का अध्ययन है, महत्वपूर्ण परिभाषा स्पष्ट कीजिए, ये ऊंचे तो I think शायद मिसप्रिंट हो गया है यहाँ पर पीडीएफ बनाते टाइम, तो परिभाषा स्पष्ट कीजिए आपके लिए सही रहेगा। तो दोस्तों आप चाहो तो ये क्वेश्चन रहेगा तो भी आपको सेम आंसर लिखना है, ऐसा क्वेश्चन है तो भी आपको सेम आंसर लिखना है, don't be confuse about this. दूसरे क्वेश्चन की बात कर लेते हैं गाइस, समाजशास्त्र की विषय वस्तु की विवेचना कीजिए। अब आपको यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन बता रहे हैं कि जो समाजशास्त्र होता है उसकी विषय वस्तु क्या है, यानी कि समाजशास्त्र में किस तरह की चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करते हैं, हम क्या पढ़ते हैं, वो आपके लिए यहाँ पर बताना है। और यहाँ पर दूसरा अर्थ में क्या दिया है कि समाजशास्त्र की विषय वस्तु क्या है। तो देखिए विषय वस्तु की विवेचना करना है तो भी वही मीनिंग होगा, और समाजशास्त्र की विषय वस्तु क्या है तो भी वही मीनिंग होगा, दोनों बिल्कुल अलग नहीं है। तो तीसरा हम लोग देखते हैं क्वेश्चन, समाजशास्त्र के अध्ययन क्षेत्र की विवेचना कीजिए अथवा समाजशास्त्र के विषय क्षेत्र की व्याख्या कीजिए।
तो यहाँ पर भी वही सेम बात है, आपके लिए क्वेश्चन मैंने दो तरह से बनाकर यहाँ पर दिए हुए हैं, लेकिन क्वेश्चन का जो मीनिंग है वो एक ही है। क्या क्वेश्चन है हमारा कि जो अध्ययन क्षेत्र है उस समाजशास्त्र का, उसकी आपको विवेचना करना है और यहाँ पर उसमें विषय क्षेत्र दिया है। तो अध्ययन क्षेत्र की बात करें या विषय क्षेत्र की बात करें, बात एक ही है, ये आप ध्यान रखिएगा। इसमें दोस्तों और तो तीसरा क्वेश्चन भी मैंने यहाँ पर बनाया हुआ है, आप देख सकते हैं। समाजशास्त्र के क्षेत्र के विषय में प्रचलित संप्रदायों का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। मेरे हिसाब से इस टाइप से क्वेश्चन आपके लिए ज़रूर आएगा, तो इसको मैं स्टार मार्क कर रहा हूँ यहाँ पर, इसको आप ठीक से करके जाइएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, समाजशास्त्र की उत्पत्ति और विकास पर एक निबंध लिखिए। समाजशास्त्र की उत्पत्ति कैसे हुई और उसका विकास किस क्रम में हुआ, उस पर आप निबंध लिखना है। निबंध से मतलब दोस्तों, निबंध मत समझना यहाँ कि आपके लिए हेडिंग्स बनानी है। आप निबंध से मतलब ये है कि आपको ये लॉन्ग आंसर में क्वेश्चन आ सकता है क्या, यानी कि इसको आप लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्न बोलते हैं हिंदी मीडियम वाले, उस टाइप से ही आ सकता है, तो ध्यान रखिएगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में समाजशास्त्र के विकास को समझाइए। भारत जो हमारा देश है, इसमें समाजशास्त्र तो हर देश में पढ़ाया जाता है, हर देश में लोग जानते हैं समाजशास्त्र के बारे में। तो भारत में समाजशास्त्र जैसे विषय का विकास कैसे हुआ, कौन से सन में इसकी शुरुआत हुई, भारत का समाजशास्त्र किस तरह से, इस तरह से आपके लिए बताना है यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, समाजशास्त्र को एक विज्ञान के रूप में परिभाषित कीजिए। अब यहाँ पर बहुत सारे ऐसे समाजशास्त्री हैं जिन्होंने समाजशास्त्र को एक विषय ही नहीं बल्कि एक विज्ञान माना है। तो विज्ञान के रूप में उन्होंने परिभाषा क्या दी हुई है समाजशास्त्र की, ऐसे कौन से वैज्ञानिक हैं, जैसे कि एडम स्मिथ, तो अगर आपने पढ़ा होगा तो उनके बारे में आप लिख सकते हो आप। अथवा हमें एक और क्वेश्चन आ सकता है, समाजशास्त्र की प्रकृति की विवेचना कीजिए। तो दोस्तों प्रकृति बोलो या विज्ञान बोलो, बात एक ही है, थोड़ा सा आपके लिए चेंज करके दिया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अथवा हमें समाजशास्त्र की वैज्ञानिक प्रकृति की विवेचना कीजिए। तो वैज्ञानिक प्रकृति मतलब एक विज्ञान, यही बात है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं गाइस, समाजशास्त्र में आप मानवतावादी उन्मुखीकरण से क्या समझते हैं? तो हमारा सेवेंथ क्वेश्चन यही बता रहा है हमारे लिए कि मानवतावादी उन्मुखीकरण क्या समाजशास्त्र में होता है, और अगर होता है तो आप उससे क्या समझते हैं। तो आपके लिए मानवतावादी उन्मुखीकरण को लेकर समाजशास्त्र को परिभाषित यहाँ पर करना है। एट्थ क्वेश्चन है हमारा गाइस, समाजशास्त्र का अन्य सामाजिक विज्ञान से संबंध बताइए। ये दोस्तों बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए हो सकता है आपके आने वाले एग्जाम्स में। ये क्वेश्चन अगर आएगा तो आपको मेरे हिसाब से दीर्घ उत्तरीय में ज़्यादा देंगे वो लोग। और इसके अथवा मैं आपके लिए बताया हुआ है समाजशास्त्र का अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र, इतिहास एवं मानव शास्त्र से संबंध बताइए। तो यहाँ पर मैं कॉमन ही लगाया हुआ हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये चार विषय हैं, तो इनसे समाजशास्त्र का क्या संबंध है आपके लिए ये बताना है। और इन्हीं विषयों को दोस्तों बोलते हैं सामाजिक विज्ञान।
तो ये हमारा एट क्वेश्चन है, इस तरह से आपको क्लियर करना है। तो दोस्तों आई होप आपको समझ में आ रही होंगी सारी चीज़ें। फिर भी अगर कन्फ्यूज़न है तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम डिस्कस कर लेंगे। और साथ में मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस पीडीएफ के लिंक दे दूंगा, जो आप डायरेक्टली हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों इसके बाद हम नाइन्थ क्वेश्चन की बात करते हैं। विभिन्न व्यवसायों एवं व्यवसाय क्षेत्र में समाजशास्त्र की उपयोगिता को दर्शाइए। दोस्तों समाजशास्त्र अपने आप में एक ऐसा विषय है जो बहुत ही ज़्यादा व्यापक है। व्यापक इन द सेंस कि ये जो सब्जेक्ट है ये अपने आप में बहुत ही ब्रॉड है। तो समाजशास्त्र की उपयोगिता को आपके लिए बताना है विभिन्न व्यवसायों में और व्यवसाय क्षेत्रों में। तो गाइस अगर मैं थोड़ी सी आपसे बात करूं यहाँ पर, तो समाजशास्त्र की विशेषता या उपयोगिता तो दोस्तों व्यवसाय में, व्यवसाय क्षेत्र में सबसे ज़्यादा है। लास्ट क्वेश्चन हमारा रहेगा आज की वीडियो का दोस्तों, समाजशास्त्र की सीमाएं क्या हैं? समाजशास्त्र जो विषय है उसकी सीमाएं क्या हैं, मतलब समाजशास्त्र कहाँ तक कार्य कर सकता है। तो दोस्तों आज का वीडियो जो था उस पर केवल मैंने आपके दस क्वेश्चंस बताए हैं, जो कि आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए हो सकते हैं। तो आप इन क्वेश्चंस को अच्छे से कर लीजिएगा। और इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि और भी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट आपके लिए चाहिए तो आप मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा, तो मैं आपके लिए और भी क्वेश्चंस इस सीरीज़ के पोस्ट कर दूंगा, जिससे आपके लिए और भी हेल्प मिल पाएगी। और आप कौन-कौन से सब्जेक्ट्स के लिए चाहते हैं वो भी आप कमेंट कीजिए, ताकि हम समझ सकें कि हमें कौन-कौन से टॉपिक्स पर आपके लिए कंटेंट उपलब्ध कराना है। तो इसी के साथ मिलता हूँ मैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।